हलो फ्रेंट्स आज मैं बना रही हूँ बहुती क्रिस्पी और टेस्टी कॉन के कटलेट इसे बनाने के लिए एक कप फ्रेश कॉन लेंगे इसके ना ला लेंगे एक इंच अद्रक का टुकडा दो हरी मिच इन तीनों चीजों को मोटा मोटा दरदरा पीस लेंगे कॉन को मैंने इस तरह से दरदरा पीस कर रैडी कर लिया है इस पेस्ट को एक बाउल में निकालेंगे इसमें टालेंगे दो बॉइल और मैश करे वे आलू थोड़े से कॉन के दाने एक बारी कटा हुआ शिमला मिर्च पैटिंग के लिए डालेंगे दो टेबल स्पून कॉन फ्लार आदा कब डालेंगे ब्रेड क्रम्स एक मीडियम साइज का बारी कटा हुआ प्याज आदा चमच काली मिर्च टेस्ट के गोडिंग नमक आदा चमच लाल मिर्च आदा चमच चाट मसाला और बारी कटा हुआ हर करेंगे हातों से इस तरह से अच्छे से सारी चीजों को बिलाएंगे और इसका डो तयार कर लेंगे कटलिट बनाने के लिए पहले हातों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसका एक पोर्शन लेकर कटलेज की शेप बनाएगे मैं यहां पर गुल-गॉल कटलेट की 16аны लेंगी मैदा इसके अंदर ऑम डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसकी 55 सिर्ड़ी बनाकर रेडी करेंगे ध्यान रहे कि इसके अंदर कोई भी लंप्स ना रहे इसके अंदर डालेंगे cutlet अच्छे से dip करकर इस cutlet को breadcrumb से अच्छे से coat करेंगे चारो तरफ से अच्छे से मैंने cutlet को breadcrumb से coat कर लिया है सेम प्रोसेस से सारे cutlet को ready कर लेंगे और इन्हें आदा गंटे के लिए फ्रिज में sat करने के लिए रख देंगे आदे गंटे बाद cutlet अच्छे से sat हो चुके हैं तेल को medium flame पर गरम करेंगे और एक एक cutlet डाल कर इसको deep fry करेंगे golden brown होने तक गेज की flame को हम यहाँ medium ही रखेंगे एक तरफ से अच्छे से golden brown होने पर cutlet को इस तरह से पलट लेंगे और दूसरी side भी अच्छे से golden brown होने तक इसे deep fry करेंगे cutlet दोनों तरफ से अच्छे से golden brown हो चुके हैं इसे हम निकाल लेंगे same process से बाकी के cutlet को भी इस तरह से deep fry करके ready करेंगे cutlet का second base भी बनकर ready हो चुका है इसे भी निकाल लेते हैं बहुती क्रिस्पी और टेस्टी कौन के cutlet बनकर ready है आप ये टेस्टी और क्रिस्पी कौन के cutlet एक बास जरूर बनाकर try करें आपको ये बहुती ज़्यादा पसंद आएंगे आपको ये वीडियो पसंद आएंगे तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग कीप स्माइलिंग